Hello everyone and welcome back to this course. तो पिछले वीडियो में हमने देखा था कि टारगेट अपने टारगेट ऑडियंस को अट्रैक्ट करना कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगर हम अपने टारगेट ऑडियंस को अट्रैक्ट करेंगे तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर्स मिल सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर्स मिलेंगे तो हमें ज़्यादा बुकिंग्स मिलेंगी और हमें ज़्यादा बुकिंग्स मिलेंगी तो हम अपना होटल ग्रो कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगले टॉपिक की, जो कि है Ideal Customers' Journey, और इसके साथ साथ हम बात करेंगे online and offline marketing tactics के बारे में। तो सबसे पहले हम फर्स्ट टॉपिक से स्टार्ट करते हैं, Ideal Customers' Journey. तो सबसे पहले हम ऑफलाइन जर्नी देखेंगे। ऑफलाइन जर्नी में हम इमेजिन करते हैं कि हमारा ये कस्टमर है, ये आइडियल कस्टमर है हमारा, जिसे हम अट्रैक्ट करना चाहते हैं। ये रेलवे स्टेशन हो सकता है रेलवे स्टेशन से आए और आपके होटल उन्हें सामने ही दिखे और वो आपका होटल को बुक कर ले। तो ये एक कस्टमर जर्नी हो सकती है, इसे हम एक जर्नी कहते हैं, Ideal Customers' Journey. हो सकता है कि आपका होटल, मैं, मैंने रेलवे स्टेशन का एग्जांपल इसलिए लिया है यहाँ पे कि हो सकता है, मैं इमेजिन कर रहा हूँ कि आपका जो होटल है वो एक अफोर्डेबल होटल है। तो आपके एक अफोर्डेबल होटल है तो आपकी जो टारगेट ऑडियंस हो सक, होती है वो हो सकता है कि रेलवे स्टेशन से। अगर आपका कोई लग्जरी होटल है या कोई रिसोर्ट है तो हो सकता है कि आपका, आपकी होटल की लोकेशन अगर फ्लाइट के पास होगी, किसी एयरपोर्ट के पास होगी तो ज़्यादा अच्छा होगा। पर यहाँ पे मैं आपको लोकेशन की इंपॉर्टेंस बताना चाहता था कस्टमर जर्नी में, ऑफलाइन कस्टमर जर्नी में, और मेरे ख्याल से आपको ये पता ही होगा कि लोकेशन कितनी इंपॉर्टेंट होती है किसी भी होटल की। अगर रेलवे स्टेशन के पास होंगे तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने ऑडियंस को अट्रैक्ट कर पाएंगे और ज़्यादा से ज़्यादा आपको बुकिंग्स मिलेंगी। तो ये एक ऑफलाइन जर्नी होती है। तो यही एक ऑफलाइन जर्नी नहीं है, इसके अलावा और भी जर्नीज हो सकती हैं। जैसे कि एक और जर्नी हम कंसिडर करते हैं कि हमारा एक आइडियल कस्टमर है और उसने एक बिलबोर्ड ऐड देखा। हो सकता है बिलबोर्ड ऐड, मैं यहाँ पे एग्जांपल ले रहा हूँ, बिलबोर्ड के आगे और की जगह पर और भी कोई कई सारे ऑफलाइन ऐड हो सकते हैं, जैसे कि न्यूज़पेपर ऐड, जैसे टीवी ऐड, जैसे रेडियो ऐड, जो भी कई सारे पैम्पलेट्स भी होते हैं, बहुत सारे एड्स जो होते हैं उनमें से कोई भी ऐड हमारे जो टारगेट ऑडियंस है, हमारे जो आइडियल कस्टमर है उसके साथ रेजोनेट कर गया। समझ लेते हैं कि उसे एक अफोर्डेबल ही होटल चाहिए था, उसे काफ़ी, सबसे चीपेस्ट कॉस्ट में उसको अपना, अ, अपना एक रूम बुक करना था, तो उसने ये ऐड देखा और उससे वो अट्रैक्ट हुआ, उसके साथ वो रेजोनेट हुआ और उसने हमारा होटल आकर बुक कर लिया। तो ये एक आइडियल एक हमारी जर्नी हो सकती है। इसके अलावा हम एक और एक अब, अब मैं यहाँ पे एक एक ही बात कर रहा था कि या तो रेलवे स्टेशन हो या अच्छी लोकेशन हो या तो हमारे ऐड के साथ रेजोनेट कर जाए। अब हम थोड़ी एक मिक्स, मिक्स जर्नीज भी हो सकती हैं, तो हम एक मिक्स जर्नी कंसिडर करते हैं। हो सकता है हमारा आइडियल कस्टमर ने हमारा बिलबोर्ड ऐड देखा और साथ-साथ वो रेलवे स्टेशन से भी आ रहा था और साथ-साथ उसके जो फ्रेंड्स हैं, जब उसने बात करी अपने फ्रेंड्स से तो उसके फ्रेंड्स ने बोला कि ये जो होटल है बहुत अच्छा है। तो उसको अब तो कोई डाउट रहा ही नहीं दिमाग में, उसने सीधे जाके ये होटल बुक कर लिया। तो ये सब अलग-अलग हमारे फैक्टर्स होते हैं, अलग-अलग हमारे टूल्स होते हैं जिससे कि हम अपने आइडियल कस्टमर्स को अट्रैक्ट कर सकते हैं। ये होती है हमारी ऑफलाइन जर्नी।
तो अब हम देखते हैं ऑनलाइन जर्नी कैसे हो सकती। इमेजिन करते हैं कि हमारा आइडियल कस्टमर घर पे बैठा हुआ है, उससे वो फेसबुक यूज़ कर रहा है या कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हम यहाँ पे समझ सकते हैं, कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हम समझ सकते हैं कि यूट्यूब यूज़ कर रहा है, समझ रहे हैं कि वो इंस्टाग्राम पे है। तो उसने क्या किया, फेसबुक इंस्टाग्राम पे अपने फ्रेंड्स की फ़ोटो देखी या फिर आपका कोई ऐड देखा फेसबुक पर और उसको वो ऐड पसंद आया या उसको वो जो फ्रेंड्स की जो उसके फ़ोटो थी उसको भी सब उसको लगा कि उसे भी इस तरह का एक्सपीरियंस चाहिए, तो उसने सीधे आपका होटल बुक कर लिया। वो भी प्लान कर ही रहा था उस जगह पे जाने का जहाँ पे जहाँ पे उसने फेसबुक पे इमेज देखी, तो उसने सीधे जाके आपका होटल बुक कर लिया। ये एक पॉसिबल जर्नी हो सकती है ऑनलाइन। इसके अलावा ऐसा भी हो सकता है कि वो अपने ऑफिस में बैठा हो और ऑफिस में उसने अपने ऐप में उसके ओयो इंस्टॉल्ड हो या फिर उसने सर्च करा हो बेस्ट होटल्स इन आपकी लोकेशन में और आपका लोकेशन ओयो पर आ गया हो और ओयो पे उसने जाके सीधे बुक कर लिया। यहाँ पे ओयो की जगह कई सारे Online Travel agents जो होते हैं, OYO, Trivago, Book My Trip and many many other platforms are there. तो कोई भी यहाँ पे Online Travel agent के थ्रू उसने बुक कर लिया। इसके अलावा अब हम यहाँ पे भी एक मिक्स जर्नी देखते हैं। हो सकता है कि वो फेसबुक पर आपका ऐड देखा हो, कहीं किसी और प्लेटफॉर्म पे उसने ऐड देखा हो अपने मोबाइल पर, और साथ-साथ वो किसी वेबसाइट पर हो और अपने प्लान, अपनी ट्रिप प्लान कर रहा हो कि उसे कौन-कौन सी लोकेशन विजिट्स करनी, विजिट करनी है, और उन वेबसाइट पर उसने आपका ऐड फिर से देख लिया, तो उसे रियलाइज़ होगा कि ये तो वो होटल बुक ही करने वाला था, उसका ऐड उसने फिर से देख लिया। और साथ-साथ उसने जब कस्टमर रिव्यूज़ देखे, आपकी वेबसाइट पर गया, उसने जाके कस्टमर्स के रिव्यूज़ देखे, कहीं तो उसने देखा कि उसके फ्रेंड्स के रिव्यूज़ भी हैं, हो सकता है, तो इन चीज़ों से वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट हुआ और उसने आपका होटल बुक कर लिया। तो ये हो सकती है हमारी पॉसिबल ऑनलाइन जर्नीज। अब हम एक एग्जांपल कंसिडर करते हैं, जैसे कि ये जो है एक एक्चुअल ऐड मैं आपको दिखा रहा हूँ, ताज होटल ने जो रन किया था गोवा के, उन्होंने उनको अपने रिजॉर्ट्स एंड स्पा प्रमोट करने थे, तो उन्होंने कुछ वीडियोस बनाए खूब सारे जितने भी गोवा में हैं उनके, और उन्होंने वहाँ पर इन वीडियो को एक स्वाइप फॉर्मेट में कि आप इन वीडियो को स्वाइप कर करके सारे स्पा, सारे जो इनके रिजॉर्ट्स हैं वो देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको लिंक भी दिख रही होगी ऐड में कि बुक योर स्टे नाउ, यहाँ पर जाकर आप अपनी स्टे बुक भी कर सकते हैं। तो इस तरह का ऐड उन्होंने बनाया था अपने टारगेट ऑडियंस को अट्रैक्ट करने के लिए फेसबुक के थ्रू। फिर आ, अब देखिए आप लगातार जो उनके टारगेट ऑडियंस है उनको Facebook ads तो दिखाई रहे हैं, पर साथ-साथ हो सकता है कि उनके आइडियल कस्टमर ने टाइप करा हो कान्हा नेशनल पार्क, क्योंकि वो कान्हा नेशनल पार्क ट्रैवल करने की सोच रहा हो, और उसने देखा होगा कि ताज होटल जो है कान्हा नेशनल पार्क पर ऐड रन कर रहा है, साथ-साथ बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दे रहा है, कान्हा के बारे में इन्फॉर्मेशन दे रहा है, ऑफर्स दे रहे हैं, टेंटेड सूट्स दे रहे हैं, स्वीट्स दे रहे हैं, साथ में वहाँ पे कॉलिंग का ऑप्शन है। तो यहाँ पर भी ये ऐड देखकर उसने सोचा कि कान्हा होटल में कान्हा का जो नेशनल पार्क है वो तो विजिट कर ही रहा है, साथ-साथ ये होटल भी वो बुक कर ही ले।
पर उसने हो सकता है वो बुक पूरा ना करा हो और फिर फिर ताज होटल ने Retargeting करी करी है इस ऐड के साथ, जिसको डिस्प्ले ऐड कहते हैं। पीछे आपको शेर दिख रहा होगा, वो जो सफारी है, सफारी ता, ताज सफारी जो है कान्हा नेशनल पार्क शेरों के लिए फेमस है, टाइगर्स के लिए फेमस है। तो पीछे आपको एक टाइगर दिख रहा है, उन्होंने टाइगर की इमेज यूज़ करी है और टाइगर की इमेज देखते से ही जो कस्टमर है उनको ये समझ में आ जाएगा कि हाँ ये जो होटल है ये उनको बुक करना था और यहाँ पर वो हो सकता है बुक नाउ पे क्लिक करके फिर वापस पेज पर आ जाए। तो अगर वो पेज पर आएंगे तो उनको ये वेबसाइट दिखेगी जहाँ पे इंक्वायरी फॉर्म होगा, जहाँ पर उनको title, first name, last name सब कुछ भरेंगे और उनका जो है यहाँ से लीड ताज होटल्स के पास मिल जाएगी। तो ये है तरीका ऑनलाइन एंड ऑफलाइन हमने कस्टमर जर्नी देखी। एक मैं और एक और बात मैं लास्ट बात आपको बता देता हूँ कि आपको लग रहा होगा कि ऑनलाइन ऑनलाइन काम करना बड़ा प्रॉब्लमेटिक है, ऑनलाइन जो है अच्छा काफ़ी बजट की ज़रूरत होती होगी, पर ऐसा कुछ भी नहीं है। एक्चुअली ऑफलाइन में आपको ज़्यादा बजट की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि आप इमेजिन करिए टीवी एड्स बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है, न्यूज़पेपर एड्स बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है, साथ में फिर रेडियो एड्स वो भी बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है। जो हमारे जितने भी ऑफलाइन प्लेटफॉर्म्स है, जितने भी ऑफलाइन जो हमारी जर्नी है, ऑफलाइन अगर आप अपने होटल को प्रमोट करना चाह रहे हैं तो वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है। जबकि यहीं आप कंपेयर करेंगे Facebook ads को, आप Facebook ads एक बहुत छोटे बजट से ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको अच्छे रिजल्ट्स मिल रहे हैं तो आप अपना बजट बढ़ा दीजिए। Google ads आप देखेंगे, आप बहुत छोटे बजट पर ट्राई कर सकते हैं और आपको जैसे अच्छे रिजल्ट मिले आप अपना बजट बढ़ा सकते हैं। वेबसाइट बनाना, website development, website blogging, content marketing, ये सब भी बहुत चीप सर्विसेज हैं। आपको आराम से यहाँ पर भी एक छोटे बजट पे आप काम कर सकते हैं और आपको जैसे जैसे अच्छे रिजल्ट मिलते हैं, जैसे जैसे आप अच्छे से, अगर आपको कंफर्टेबल होता है, अगर आप कम्युनिकेट कर पाते हैं अपने कस्टमर्स से ऑनलाइन, तो आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे और आप और आप इस जर्नी को आप ऑब्वियसली ऑनलाइन को ज़्यादा प्रेफरेंस देने लग जाएंगे। इसीलिए मैंने जो कोर्स बनाया है ये डिजिटल मार्केटिंग पे बनाया है। डिजिटल मार्केटिंग की टेक्निक्स मैं आपको बता रहा हूँ। ऑफलाइन टैक्टिक्स तो आपको पता ही होंगी, ट्रेडिशनल टैक्टिक्स हैं, बहुत समय से चली आ रही हैं, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो चुकी हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा ट्रेडिशनल है। ये जो टैक्टिक्स हैं ये अभी कॉमन है, अभी कॉमन नहीं है। अभी इंडिया में काफ़ी ज़्यादा डिमांड है इन चीज़ों की। अभी इंडिया में इनकी इतनी डिमांड नहीं है, बल्कि इसलिए इनकी प्राइजेज इतनी कम है। आगे जाके अगर धीरे धीरे कॉम्पिटिटिव हुई वर्ल्ड, धीरे धीरे कॉम्पिटिटिव हुई एडवर्टाइजिंग वर्ल्ड, तो हो सकता है कि इनके प्राइसेस भी बढ़ जाएं। तो एक बहुत अच्छा टाइम है एडवर्टाइजिंग स्टार्ट करने का या डिजिटल मार्केटिंग में आपका काम स्टार्ट करने का। तो मैं अब अगले सेक्शन से आपको एक एक करके सारी टैक्टिक्स बताते चले जाऊंगा। जो जो टैक्टिक्स मैंने आपको अभी इस जर्नी में तो सभी मैंने डिटेल में बताई नहीं है, अब जाके अगले वीडियो से मैं आपको एक एक टैक्टिक डिटेल में बताते चले जाऊंगा। तो अब आप अगले सेक्शन पे जा सकते हैं और टैक्टिक्स एक एक करके देख सकते हैं। Thank you, thank you for watching.